आपका अपने चैनल में फिर से स्वागत है। न्यू गाइडलाइन के संदर्भ में इस वीडियो में मैंने retail direct scheme, Gati Shakti plan, supreme court ने जो होम बायर को कोई रिलैक्सेशन दिया है और जो ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो बेसन नॉर्म के संदर्भ में क्या गाइडलाइन जारी किए हैं, साथ ही साथ कुछ और प्रश्न होंगे जो कि नए करंट अफेयर से रिलेटेड होंगे, उसके बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा। आप इसको शुरू से अंत तक जरूर देखें ताकि आपको प्रत्येक प्रश्न का आंसर मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की ओर। Retail direct scheme, retail direct scheme Reserve Bank of India ने भी जारी किया। इसका क्या मतलब है? रिटेल डायरेक्ट का मतलब यह है कि RBI अभी तक जो ट्रांजैक्शन करती थी गवर्नमेंट सिक्योरिटी के संदर्भ में, वो उसमें इंडिविजुअल का एक्सेस डायरेक्ट नहीं होता था। अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक ऐसा स्कीम लाया है जिसके तहत कोई भी पब्लिक जिसका कि बैंक अकाउंट है किसी भी नेशनलाइज बैंक में, वो व्यक्ति अपना गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये वन स्टॉप सॉल्यूशन है जो इन्वेस्टमेंट को फैसिलिटेट करेगा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में बाय इंडिविजुअल, जो कि प्राइमरी मार्केट में कर सकता है या सेकेंडरी मार्केट में कर कर सकता है। प्राइमरी मार्केट का मतलब ये होता है कि जहां पे गवर्नमेंट ऑक्शन करेगी वहां खरीद सकता है, या जहां पब्लिक भी यदि उसको बेचना चाहती है तो वो उसको भी खरीद सकता है। इसके अंतर्गत क्या होगा, हर एक रिटेल इन्वेस्टर को एक गिल्ट सिक्योरिटी अकाउंट खोलना पड़ता है और उसको रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट कहा जाएगा, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ खोलेगा। कहने का मतलब ये, जो भी सिक्योरिटी गवर्नमेंट सिक्योरिटी को परचेज करता है उसके लिए गिल्ट अकाउंट का होना जरूरी है। उसी तरह से जो इंडिविजुअल रिटेल इन्वेस्टर है वो गिल्ट सिक्योरिटी अकाउंट खोलेगा, जिसका नाम होगा रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट। वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ खोलेगा और वो ऑनलाइन उसको खोल सकता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पोर्टल पे, जिसका कि आपको यहाँ पे दिया गया है retail direct RBI retail direct dot O R G dot in. इस पे जाके वो ऑनलाइन अकाउंट खोल सकता है। कोई भी रिटेल इन्वेस्टर, एनी इंडिविजुअल, वो ओपन कर सकता है। उसके लिए क्या-क्या जरूरत है? उसके लिए सबसे पहले जरूरी है कि रुपी सेविंग बैंक अकाउंट उसके पास होना चाहिए, उसके पास पैन कार्ड होना चाहिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा, कोई ऑफिशियल वैलिड डॉक्यूमेंट होना चाहिए केवाईसी के पर्पज के लिए, उसका वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए और उसको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भी होना उसके लिए जरूरी है। जो नॉन रेसिडेंट रिटेल इन्वेस्टर है वो भी एलिजिबल है गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन उसको जो है वो फेमा एक्ट के तहत ही वो कर सकता है। फेमा एक्ट में जो भी रूल है उसके हिसाब से वो इन्वेस्टमेंट कर सकता है। कोई भी इंडिविजुअल एक ही जो है रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट खोल सकता है और ये सिंगली सिंगल भी खोल सकता है और ज्वाइंटली खोल सकता है किसी भी रिटेल इन्वेस्टर के साथ ही। साथ ही साथ यदि कोई आदमी सेकेंड होल्डर है तो वो अपना एक सेपरेट अकाउंट भी इंडिविजुअल आरडीजी खोल सकता है।
दो नॉमिनी इन इन्वेस्टर के द्वारा इसमें किए जा सकते हैं। मतलब आरडीजी अकाउंट जो खोला जाएगा उसके तहत दो नॉमिनी हो सकता है और जब भी उसको चाहे उसको चेंज भी कर सकता है रिटेल डायरेक्ट पोर्टल पे जाके, कभी भी उसको चेंज भी किया जा सकता है। साथ ही साथ जो प्राइमरी ऑक्शन है वो जनरली एक स्पेसिफाइड डेज किए जाएंगे वीक में, जिसके जिस दिन प्राइमरी ऑक्शन किया जाएगा, डे जो हर महीने हॉलीडे वगैरह के कारण चेंज हो सकता है। जो हाफ ईयरली इंडिकेटिव कैलेंडर होगा वो RBI के वेबसाइट पे ऑलरेडी पब्लिश किया होगा कि किस दिन कौन सी सिक्योरिटी बेची जाएगी। जैसे कि आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की बात भी करते हैं जहाँ पे कि क्वार्टरली इंडिकेटिव कैलेंडर पब्लिश किए जाते हैं। ट्रेजरी बिल किस दिन होगा, स्टेट डेवलपमेंट लोन के संदर्भ में कोई यदि सिक्योरिटी आ रहा है कब होगा, ये ऑलरेडी उस पर अवेलेबल होगा। लेकिन ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि ये स्पेसिफाइड डेज ऑफ वीक में ही इसका प्राइमरी ऑक्शन किया जाएगा। प्राइमरी ऑक्शन का मतलब है जब गवर्नमेंट के द्वारा किया जाएगा, लेकिन कोई पब्लिक यदि उसको बेचना चाहता है, किसी के पास यदि मान लीजिए सोवरेन गोल्ड बॉन्ड है और वो चाहता है कि मैं इसको बेच के बेचना चाहता हूं, तो कोई और उसको खरीद सकता है, तो वो सेकेंडरी मार्केट हो गया, तो वहां जाके वो खरीद सकता है। साथ ही साथ जो मिनिमम अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट है रिटेल डायरेक्ट प्लेटफॉर्म पे वो कम से कम दस हज़ार रुपये का होना जरूरी है। मैक्सिमम के संदर्भ में जो अमाउंट है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी के हिसाब से, किस टाइप की सिक्योरिटी है उसके हिसाब से बाइंडिंग किए गए हैं। जैसे कि आप ट्रेजरी बिल की बात यदि करते हैं जो कि वन एटी डेज तक का होता है, तो उसमें क्या है कि जो नॉन कॉम्पिटिटिव बिड है वो रिस्ट्रिक्टेड कर दिया गया है कि five percent of aggregate nominal amount होना चाहिए इशू का, कि एक आदमी पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं कर सकता है। बट इसमें ऐसा है कि जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहेगी तो वो समय समय पर इसको चेंज भी कर सकती है। प्रेजेंट में जो ट्रेजरी बिल है उसके लिए फाइव परसेंट दिया गया है मैक्सिमम अमाउंट, जबकि गवर्नमेंट डेट जैसे कि डेटेड सिक्योरिटी होती है जिसको हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज कहते हैं, वहाँ पर दो करोड़ तक का सिक्योरिटी वैल्यू पे वो खरीद सकता है। तो ये चीज़ जो है आपको याद रखना है। साथ ही साथ स्टेट डेवलपमेंट फंड जो है वो one percent of notified amount का पर ऑक्शन खरीद सकता है। तो इसमें जो क्वेश्चन आपके बनेंगे रिटेल वाले से, सबसे पहले बात तो ये है कि कौन खोल सकता है, कोई भी रिटेल इन्वेस्टर खोल सकता है, कोई भी इंडिविजुअल खोल सकता है। साथ ही साथ इसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट टेन थाउजेंड का होगा, मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट जो ट्रेजरी बिल में ये पूछा जा सकता है तो वो five percent of aggregate nominal amount है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में टू करोड़ है फेस वैल्यू पर सिक्योरिटी पर ऑक्शन, और वन परसेंट है यदि स्टेट डेवलपमेंट लोन के तहत है। तो ये सारे क्वेश्चन इससे बनेंगे और कितने नॉमिनी हो सकते हैं, तो ये आपको याद रखना है, जो कि आपके एग्जाम के पर्पज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम देखेंगे गति शक्ति मास्टर प्लान क्या है, जीएसएमपी, ये इसका फुल फॉर्म पूछा सकता है। जीएसएमपी क्या है, गति शक्ति मास्टर प्लान, ये क्या है? तो ये जो है गति शक्ति, ये डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो कि सोलह मिनिस्ट्री को मिलाया गया है, जिसमें कि ऑल टुगेदर वो काम करेंगे, रेलवे और रोडवेज भी उसमें है। मतलब क्या है कि उससे जो है सभी प्ले, प्लेटफॉर्म को मिलाने के बाद उसमें एक इंटीग्रेटेड अप्रोच होगा जिसमें कि 16 मिनिस्ट्रीज हैं और उससे रिलेटेड डिपार्टमेंट उसमें अवेलेबल है। इसमें आइडिया क्या है उसका कि कोऑर्डिनेट कर और एग्जीक्यूशन करेगा इंफ्रास्ट्रक्चर कनेक्टिविटी के लिए प्रोजेक्ट अक्रॉस द कंट्री, चाहे वो रोड से हो, चाहे रेलवे से हो, चाहे वो किसी और एरिया से हो, लेकिन वो कोऑर्डिनेट करेगा एग्जीक्यूशन में। इसके साथ ही 100 लाख करोड़ का ये प्रोजेक्ट है जिसको कि होलिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए यूज किए जाएंगे। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि गति शक्ति मास्टर प्लान जो है वो कितने अमाउंट का है, तो 100 लाख करोड़ का है। अब ये देखिए एक चीज और इसमें क्वेश्चन बनता है कि ये किस किस प्लान को जोड़ेगा, जैसे कि सागर माला है, भारत माला है, उड़ान स्कीम है, इनलैंड वाटरवेज है, सभी स्कीम को ये ऑलरेडी इनकॉर्पोरेट किया गया इस प्लान में, ताकि एक इंटीग्रेटेड अप्रोच चलेगा जिससे कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट हमारा हो सके। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि कौन-कौन से पहले वाले प्रोजेक्ट को इसमें भी ऐड किया गया है। ये मास्टर प्लान जो है ये इकोनॉमिक जोन्स को भी कवर करेगा, जिसमें कि जैसे फार्मास्यूटिकल क्लस्टर है, टेक्सटाइल क्लस्टर बनाया जाएगा, डिफेंस कॉरिडोर बनाया जाएगा, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाया जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक पार्क बनाए जाएंगे, फिशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे, एग्री जोन्स बनाए जाएंगे। मतलब हर क्षेत्र में एक क्लस्टर बना दिए जाएंगे ताकि डेवलपमेंट फास्ट हो सके। तो ये भी क्वेश्चन आपके हो सकते हैं। ये कहता है it will also leverage technology extensively including spatial planning tools with ISRO. ISRO के साथ भी इन्होंने मतलब कैसे हमारा स्पेस टेक्नोलॉजी में बढ़ाया जाएगा उसके लिए बाइसेक, बाइसेक एन, ये भी आपको ध्यान रखना है कि बाइसेक एन एक मतलब इमेजिनरी बनाया गया है इसरो के द्वारा, तो उसमें भी कैसे उसको भी बढ़ाया जाए उस पर भी इसके अंतर्गत कार्य किए जाएंगे। साथ ही साथ ये मास्टर प्लान जो है वो सीमलेस मूवमेंट होगा गुड्स और पीपल, मतलब किसी का भी कहीं पर भी हो सकता है। डेवलपमेंट का जैसे बात है, सीमलेस का मतलब ये है कि कहीं से भी, मतलब कहीं भी फिश यदि एक जगह हो रहा है तो वहाँ पर दूसरे जगह ले जाया जा सकता है। फार्मास्यूटिकल के, के क्षेत्र में भी हल अलग अलग जगह पे क्लस्टर बना दिए जाएंगे। टेक्स्ट का टेक्सटाइल जहाँ पे हो रहा है वहाँ पर एक क्लस्टर, तो सीमिंगलेस होगा जिससे कि कहीं पर भी या तो गुड्स को इधर से उधर ट्रांसफर किया जा सकता है या उससे रिलेटेड जो एक्सपर्ट मैन पावर है उसको एक दूसरे जगह पे शिफ्ट किया जा सकता है, तो जिससे कि ग्रोथ फास्ट हो सके। पीएम गति शक्ति जो है ये public and business community information के लिए जो कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है, जैसे कि बिजनेस हब है, इंडस्ट्रियल हब है, सराउंडिंग इन्वायरमेंट है, वो सबके लिए काम करेगा। इसके पहले भी हमने इस पे चर्चा की है, जो क्लस्टर जब होगा तो वो बिजनेस हब बनेगा, वहाँ पे कहीं पर इंडस्ट्रियल हब बन जाएगा। तो अलग-अलग तरीके से ये गति शक्ति जो है हमारे डेवलपमेंट में ग्रोथ आएगा।
हमारा अगला टॉपिक है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो अनफिनिश्ड हाउसिंग प्रोजेक्ट है उसके लिए होम बायर को क्या राइट्स दिए हैं बैंक के ऊपर। तो ये भी एक, इस पे भी एक क्वेश्चन बन सकता है कुछ, तो इसको भी हमने इस टॉपिक में लिया है। अब देखिए, सबसे पहला क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा ऑब्जर्व किया कि बैंक और अथॉरिटी जो है वो पब्लिक इंटरेस्ट के अगेंस्ट में काम कर रहा है, डॉक्ट्रिन ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट उसके अगेंस्ट में काम कर रहा है, इसलिए उसके पब्लिक के ट्रस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इन्होंने एक कुछ डायरेक्शन दिए हैं। तो पहला उसने डायरेक्शन दिया कि government and banks can not claim priority over the claim home buyer, मतलब होम बायर, होम जो बायर है उसके पहले बैंक नहीं कह सकता कि वो मेरी प्रॉपर्टी है या कोई गवर्नमेंट उसको नहीं कह सकती है। तो इसके साथ कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि गवर्नमेंट ये इंश्योर करेंगे कि completion of construction of the flat by NBCC government company, मतलब वो जो एनबीसीसी कंपनी है उसके तहत वो होम बायर जो है, जो कि आपको नोएडा में इस तरह की समस्या होती है आम्रपाली प्रोजेक्ट के तहत, उसी के संदर्भ में डिसीजन है कि वो गवर्नमेंट इंश्योर करेगी कि वो कंप्लीशन हो उस प्रोजेक्ट का। दूसरा है कि Noida authority would not have any charge on incomplete project which rightfully belongs to the home buyer, मतलब कि कोई ऐसा यदि प्रोजेक्ट है जिसपे कि ए, मतलब इनकम्प्लीट है, जो अब तक कंप्लीट नहीं हुआ है, उस पर नोएडा अथॉरिटी कभी भी ये नहीं कह सकती कि उस पर मेरा कोई राइट बनता है। साथ ही साथ जो ड्यू बैंक का ड्यू है या नोएडा अथॉरिटी का है या ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी का ड्यू है, वो कभी भी मतलब होम बायर के ड्यू से कंपेयर नहीं किए जा सकते हैं, एट पार वो कभी नहीं हो सकता है। उसके साथ उन्होंने ये किया कि बैंक और अथॉरिटी वो सिर्फ उस ड्यूज को रिकवर कर सकती है जहां की आम्रपाली ने डाइवर्ट किया है फंड को। आम्रपाली ने यदि प्रोजेक्ट ने यदि कहीं पर डाइवर्ट किया फंड को तो वहाँ पर बैंक या कोई अथॉरिटी जो है उसको रिकवर कर सकती है, लेकिन उस होम के ऊपर उसका होम बायर से ज़्यादा राइट नहीं होगा। तो इसके तहत में कि Supreme Court relied on the provision of the real estate, मतलब रेरा जो एक्ट है, which deals the remedy for home buyers in case of failure of developer to complete the construction within the stipulated time period as well as completion of half completed project. It directs the authority to grant occupancy certificate to the flat buyer who have been staying there and other building as and when they are completed and to the utility provider to in the area to provide the water and electric. मतलब यह है कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया कि जैसे ही वो प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है तो उसमें जो रहता है वहाँ पे या बगल में रहता है सबको रहने का परमिशन दिया जाए और उसके साथ ही उसके साथ जो एम्यूनिटीज है उसकी व्यवस्था भी किया जाए। उसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने और एक ऑर्डर इशू किया कि we direct the central government and the state government to take appropriate step on the time bound basis to do the needful all other case where the project have remained incomplete and home buyer have been cheated in a aforesaid manner, it should be ensured that they are provided houses. मतलब पहले यदि इस तरह से कोई प्रॉब्लम कहीं और प्रोजेक्ट में हुआ है, चीटेड किए गए हैं, तो उसका भी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट मिलके सॉल्यूशन निकाले। अब हमारा अगला जो टॉपिक है वो है Basel norm on capital adequacy will be applicable to AIFI. AIFI किसको कहते हैं? ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, जिसमें कि आपका नाबार्ड आता है, सिडबी आता है, एनएचबी आता है। तो इसके ऊपर भी कैपिटल एडिक्वेसी का नॉर्म अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कंपलसरी कर दिया है। इसके साथ क्या किया है कि जो भी ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, चाहे वो, अ, एग्जिम बैंक हो, नाबार्ड हो, चाहे वो एनएचबी हो, चाहे सिडबी हो, उसको मिनिमम कैपिटल एडिक्वेसी जो है 11.5% ऑफ their risk weight asset रखना है 1 अप्रैल 2022 से। तो ये डेट आपको याद रखना है कि कब से वो इंप्लीमेंट होगा। ये क्वेश्चन बन सकते हैं कि 1 अप्रैल 2022 से आपको बेसल नॉर्म के, के तहत कैपिटल एडिक्वेसी इन, AIFI के साथ भी करना है। इसको क्या-क्या मेंटेन करना होगा, तो मिनिमम जो है सीईटी रेशियो 5.5% इसको रखना होगा। इसके साथ ही जो मिनिमम टीयर 1 कैपिटल है वो 7% रखना होगा, और इसके साथ और जो सी, इसका सी आर ए आर है वो 9% इसको रखना होगा, और जो सी सी बी है वो 2.5% रखना होगा, जो कि टोटल हमारा जो है वो 11.5% हो जाएगा। तो जो हमारे बैंकिंग इंडस्ट्री के लिए है वो अब AIFI के लिए भी लागू हो जाएगा, जो कि 1 अप्रैल 2022 से इंप्लीमेंट हो रहा है। अब कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज है जो कि आपको मैंने लाया है। तो सबसे पहला एक न्यूज है कि पावर सैल्यूट, पावर सैल्यूट किस बैंक ने लाया है? तो पावर सैल्यूट एक्सिस बैंक ने साइन किया है एमओयू इंडियन नेवी के साथ। आपको ये याद रखना है, इंडियन नेवी के साथ किया है, जिसमें कि एक्सीडेंटल कवर है 56 लाख रुपीस का। 50 आपने ये देखा होगा हर जो डिफेंस सर्विस पैकेज के तहत दिए जाते हैं, एसबीआई ने किया है, बाकी बैंकों ने किया है, लेकिन अभी recently power salute Axis bank ने किया है, जिसमें क्या-क्या फैसिलिटी देंगे। तो सबसे पहला एक्सीडेंटल कवर है 56 लाख का, चिल्ड्रेन का एजुकेशन जो है वो ग्रांट 8 लाख का, यदि टोटल या पार्शियल या परमानेंट डिसेबिलिटी है तो वहाँ पर 46 लाख का, एयर एक्सीडेंट का यदि है तो 1 करोड़ का, और जीरो प्रोसेसिंग फी है और 12 ई एम आई वेवर है होम लोन पे। तो ये इतना प्रिविलेज उसमें मिलेगा। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि क्या-क्या उसमें प्रिविलेज है, उसको आप देख सकते हैं। उसके साथ यूनाइटेड किंगडम ने 5 रुपये का कॉइन अभी जारी किया है महात्मा गांधी के कॉमोरेटन में, तो ऑफिशियल पहली बार ये किया गया है। तो ये पूछा जा सकता है कि किस कंट्री ने महात्मा गांधी के नाम पे अभी पाँच रुपए का कॉइन जारी किया है। साथ ही एक और प्रश्न इसमें आता है कि custodian of trust, the custodian of trust book कितने, किसने लिखी है? तो रजनीश कुमार जो हमारे एक्स सीईओ थे एसबीआई की, उन्होंने लिखा है। तो रजनीश कुमार के ने एक बुक लिखा है कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट, तो ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ अक्टूबर महीने में हमारा विजिलेंस अवेयरनेस वीक हुआ 2021 अक्टूबर महीने को में, तो उसके लिए जो थीम था वो थीम है independent India at 75 self reliance with integrity, self reliance with integrity. तो ये आपको ध्यान रखना है, थीम पूछा जा सकता है। किस बैंक ने अभी सी डैक के साथ साइबर सिक्योरिटी के लिए पार्टनर किया? तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने किया। और एक चीज और है, जो रिवाली पार्क है मुंबई का, वो फर्स्ट प्रोजेक्ट है जिसने कि स्वामी के तहत एक ये, ये जारी किया रिवाली पार्क में। तो ये स्वामी क्या है? स्वामी का मतलब होता है special window for affordable and mid income housing. स्वामी का मतलब होता है special window for affordable and mid income housing. इसके तहत क्या है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो uncompleted RERA registered residential housing project है, जो किसी के कारण से रुक गया है, उसको वो कंप्लीट करती है और इसके तहत अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड का इंतजाम करती है, जो कि जो, जो फंड है वो डेट फंड जो है वो सेबी रजिस्टर्ड से किए जाते हैं, जो कि 2019 में लॉन्च किए गए थे। और ये इन्वेस्टमेंट मैनेजर जो फंड है S B I cap venture का, वो इसका सब्सिडरी है, मतलब S B I cap venture जो है उसी का है ये ए I F category two वाला। Sponsor of fund is secretary department of economic affairs, ministry of finance and on behalf of government. मतलब क्या है कि ये इसके तहत ये स्वामी से जो है ये इसको दिया गया है। तो ये सारे क्वेश्चन थे जो कि हमारा इससे रिलेटेड है। अब मैं आगे भी आपको जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो भी प्रोवाइड कराऊंगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और कुछ कमेंट जरूर लिखें ताकि उससे हमारा हौसला अफजाई हो। आपको अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।